कोरोना महावारी के संकटकाल में शासन वो प्रशासन लगातार आम जनों की सुरक्षित रहने के लिए दिशा निर्देश जारी करती रहती है लेकिन लोगों के द्वारा नियमों को ताक पर रख कर स्वयम के साथ ही अन्य लोगों की सुरक्षा के साथ खिलवार किया जा रहा था जिसके बाद जिला प्रशासन सुरजपूर के द्वारा कलेक्टर रंबीर शर्मा की निर्देश पर सक्त रवया अपनाया क्या जो भी नियमों की उलंगना करते पाया गया उन पर कारेवाही की गई सारवजिनिक स्थानों में बिना मास्क लगाए जाने वालों वनियम विरुद दुकान खोले पर जुर्माना लगाया क्या अब आपको जाएना चाहिए कि कहा कहा कितना जुर्माना लगा आपको बता दे कि जीला परशासन सुरजपूर की जारी रिपोर्ट के अनुसार नगर पालिका सुरजपूर में सारवजिनिक स्थानों में बिना मास्क लगाए जाने पर 2,123 लोगों पर 2,25,950 रुपे नियम विरुद दुकान खोलने पर 119 संचालकों से 78,400 रुपे नगर पंचायद प्रेम नगर में सारवजिनिक स्थानों में बिना मास्क लगाए पाए जाने वार 702 लोगों से 48,730 रुपे वही नियम विरुद दुकान खोलने पर 13 संचालकों से 9450 रुपे नगर पंचायद प्रेम प्रेम में सारवजिनिक स्थानों में बिना मास्क लगाए पाए जाने वालों पर 346 लोगों से 99,750 रुपे नियम विरुद दुकान खोलने पर 13 संचालकों से 600 रुपे तो वही नगर पंचायद प्रतापूर में सारवजिनिक स्थानों में बिना मास्क लगाए पाए जाने पर 630 लोगों से 62,550 रुपे एवं नियम विरुद दुकान खोलने पर 22 संचालकों से 17,100 रुपे इसके अलावा नगर पंचायत में सार्जनिक स्थानों में बिना मास्क लगाए जाने पर 560 लोगों से 94,640 रुपए एवं नियम विरुद दुकान खोलने पर 28,000 संचालकों से 32,000 रुपए प्राप्त किये गए वही नगर पंचायत भटगाओं में सार्जनिक स्थानों में बिना मास्क लगाए पाए जाने पर 178 लोगों पर 18,980 रुपए एवं नियम विरुद दुकान खोलने पर 36 संचालकों से 16,100 रुपए जुर्माना वसूला गया सूराजपूर से समाधाता तुलेश्वर प्रजापति की रिपोर्ट राजगराना एंड जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटरप्राइज